નમસ્કાર. આપણી classmate यूट्यूब ચેનલમાં સર્વે મિત્રોનું હાર્દિક સ્વાગત છે. आज हम थोड़े चुटकुले सुनेंगे। एक दिन टीचर ने वर्ग में बच्चों से पूछा, बच्चों, मंकी को हिंदी में क्या कहते हैं? पप्पू लास्ट बेंच से बोला, मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। तूने अपनी कॉपी में से बोल देखकर बोला ना? सच बोलना। झूठ नहीं बोलूंगा टीचर जी, मैंने कॉपी में नहीं देखा। फिर कहाँ देख के बोला? मैंने तो आपको देख के बोला। क्लास में टीचर ने पूछा, हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा, इसका मतलब क्या होता है? गप्पू बोला, अपनी बीवी के सामने मर्द होने के बाद खुदा के सिवा हमें कोई नहीं बचा सकता। टीचर अभी तक बेभान है। तो ऐसे ही कुछ चुटकुले हमारी कॉपी में भी दिए गए हैं। तो आज हम कक्षा छः की तीसरी इकाई जरा मुस्कुराइए का अभ्यास करेंगे। मालिक किराएदार से कहते हैं, तुम मुझे किराया क्यों नहीं देते? तो किराएदार ने कहा, आपने ही तो कहा था इसे अपना ही घर समझो। सोनू का सिर फट गया। वो डॉक्टर के पास गया और वहां जाके डॉक्टर ने उसे पूछा, यह कैसे हुआ? तो सोनू ने कहा, मैं पत्थर से कील ठोक रहा था। एक आदमी ने मुझसे कहा, कभी खोपड़ी का भी इस्तेमाल कर लिया कर। अब उसको को खोपड़ी का इस्तेमाल करने के लिए कहा गया तो उसने हथौड़े की जगह अपनी खोपड़ी का इस्तेमाल किया। आगे देखेंगे, यहाँ पे चित्र में आपको दिखाई दे रहा है, जरा ऊंचा बोलो। तो एक आदमी बोलता है, माफ करे अंकल, इससे ऊंचा होकर मैं नहीं बोल सकता। अब उसे आवाज ऊंची करने के लिए बोला गया था, लेकिन वह अपने बैठने की जगह ऊपर करे जा रहा था। डब्बू, इतिहास में तुम फेल कैसे हो गए? तो डब्बू जवाब देता है, क्योंकि सभी प्रश्न उस समय के पूछे गए थे जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था। मुन्ना अपने पिताजी से कहता है, पापा कल मैंने रात के डेढ़ बजे तक पढ़ाई की। तो उसके पिताजी उसको कहते हैं, शाबाश बेटे, लेकिन रात को 11 बजे बाद तो सारे मोहल्ले की लाइट चली गई थी। तो मुन्ना कहता है, सच मैं तो पढ़ने में इतना मगन था कि मुझे पता ही नहीं चला। आप चित्र में देख सकते हैं, डाक खाने का चित्र है। एक आदमी कहता है, मैं डाक खाने जा रहा हूं। तो दूसरा कहता है, ये कितना भूखा है, कागज पत्र भी खा जाता है। आगे देखेंगे अभ्यास।
प्रश्न एक, सामायिकों अखबारों में से चुटकुले पढ़िए और कक्षा में सुनाइए। आपने जो चुटकुले सुने हो या पढ़े हो उन्हें लिखिए। तो बच्चों, आपको आपकी पसंदीदा चुटकुले अपनी कॉपी में लिखनी है। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित परिच्छेद में से मुहावरे ढूंढिए और उनके अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब हमें एक परिच्छेद दिया गया है, उसमें से हमें मुहावरे ढूंढने हैं और उसके अर्थ देकर फिर उसका वाक्य में प्रयोग करना है। तो देखते हैं, रमेश पढ़ाई में होशियार लड़का है, इसलिए रमेश पिताजी की आंखों का तारा है। यहाँ पे हमें एक मुहावरा मिलता है, आंखों का तारा। उसका अर्थ होता है बहुत प्यारा होना। इस साल रमेश ने कमर कस के परीक्षा की तैयारी की। यहाँ पे हमें दूसरा मुहावरा मिलता है, कमर कस के, बहुत मेहनत करके। जब वह परीक्षा देने गया तो उसका ईद का चांद मित्र महेश का नंबर भी उसके नजदीक था। यहाँ पे हमें तीसरा मुहावरा मिलता है, ईद का चांद, बहुत दिनों के बाद दिखना। महेश आस्तीन का सांप निकला और वह अध्यापक की नजर चुरा के रमेश की कॉपी में से नकल कर रहा था। यहाँ पे हमें आस्तीन का सांप निकला मुहावरा मिलता है। आस्तीन का सांप निकला का अर्थ होता है कपटी होना। दूसरा मुहावरा मिलता है नजर चुरा के, तो किसी का ध्यान न जाए इस तरह कार्य करना, ऐसा इसका मतलब होता है। यहाँ पे हमें दो मुहावरे मिलते हैं। उस वक्त अध्यापक ने देखा और वे आग बबूला हो गए। तो आग बबूला होना यहाँ पे हमें मुहावरा मिलता है, उसका अर्थ होता है बहुत क्रोधित होना। तो बच्चों, अब हम जितने भी मुहावरे ढूंढ पाए हैं उसका वाक्य में प्रयोग करेंगे। तो पहला हमें मिला था आंखों का तारा होना, जिसका अर्थ हमने देखा था बहुत प्यारा होना। उसका वाक्य प्रयोग होगा, मैं अपने पिताजी की आंखों का तारा हूँ। दूसरा हमें मिला था कमर कसना, उसका अर्थ होता है बहुत प्रयत्न करना। उसका वाक्य प्रयोग करेंगे हम, मैंने अपनी परीक्षा के लिए कमर कस के मेहनत की थी। तीसरा हमें मिला था ईद का चांद होना, उसका अर्थ हमने देखा था बहुत दिनों के बाद मिलना। वाक्य प्रयोग करेंगे, मेरा दोस्त मुझे ईद के चांद की तरह मिलता है। आगे हमने देखा था आस्तीन का सांप होना, जिसका अर्थ हमने जाना था बहुत कपटी होना।
मैंने उसके साथ अच्छा किया, लेकिन वो मेरे लिए आस्तीन का सांप निकला। आगे हमने देखा था, नजर चुराना, किसी का ध्यान न हो इस तरह काम करना। इसका वाक्य प्रयोग होता है, मैंने उससे नजर चुरा के पेंसिल चुरा ली। आगे हमने देखा था, आग बबूला होना, जिसका अर्थ होता है बहुत क्रोधित होना। मेरी कापी में अच्छे गुण नहीं मिलने पर मेरे पिताजी आग बबूला हो गए। आगे देखेंगे प्रश्न तीन, रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य फिर से लिखिए। अब यहाँ पे हमें वाक्य दिए गए हैं जिसमें एक एक शब्द के नीचे हमें रेखा दी गई है। अब जो भी शब्द हमें रेखा के ऊपर दिए गए हैं उसका हमें लिंग परिवर्तन करना है, उस जगह पे हमें वो शब्द रखना है और वाक्य फिर से लिखना है। तो देखते हैं पहला वाक्य, मेरे दादाजी यात्रा पर गए हैं। अब दादाजी के नीचे रेखा खींची गई है तो दादाजी का हम लिंग परिवर्तन करेंगे तो उसका लिंग परिवर्तन करके वाक्य बनेगा, मेरी दादी जी यात्रा पर गई है। दूसरा, एक आदमी ने मुझसे कहा, आदमी का लिंग परिवर्तन करेंगे, एक औरत ने मुझसे कहा। तीसरा, लेखक कहानी लिख रहा है, लेखक का लिंग परिवर्तन होगा, लेखिका कहानी लिख रही है। चौथा, मेरी मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है। अब मालकिन का लिंग परिवर्तन होगा, मेरे मालिक का स्वभाव बहुत अच्छा है। पांच, बारिश को देखकर मोर नाचने लगा, मोर का लिंग परिवर्तन होगा, बारिश को देखकर मोरनी नाचने लगी। छठा, जंगल में शेर दहाड़ रहा है। अब उसका हम लिंग परिवर्तन करेंगे तो जंगल में शेरनी दहाड़ रही है। सातवां, सेठ दुकान में बैठे हैं, तो सेठ का लिंग परिवर्तन होगा, सेठानी दुकान में बैठी है। आठवां, अध्यापक पढ़ रहे हैं, अध्यापक का लिंग परिवर्तन होगा, अध्यापिका पढ़ रही है। नौ, पंडित रामायण सुनाने लगे, पंडित का लिंग परिवर्तन होगा, पंडिताइन रामायण सुनाने लगी। दस, लड़का दुकान के पास खड़ा है, लड़का का लिंग परिवर्तन होगा तो लड़की दुकान के पास खड़ी है। प्रश्न चार, उदाहरण के अनुसार शब्द का चार चार वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब हमें यहाँ पे एक उदाहरण बताया गया है, घर। अब घर शब्द को उपयोग करके हमें चार वाक्य बनाने हैं।
पहला, मेरा घर सूरत में है। दूसरा, मुझे अपना घर बहुत पसंद है। तीसरा, मेरे घर में तीन कमरे हैं। चौथा, मैं अपना घर साफ रखता हूँ। बच्चों, यहाँ पे हमें सभी वाक्यों में घर शब्द का उपयोग करना ही है। अब आगे हमें पांच शब्द दिए गए हैं, उसमें से पहला बाग। पहला, मेरा एक बाग है। मेरा बाग सुंदर है। मेरे बाग में सुंदर गुलाब खिले हैं। बच्चे बाग में खेलने आते हैं। दूसरा शब्द हमें दिया गया है नदी। हमारे गांव में नदी है। नदी के किनारे खेत है। नदी में मछलियां तैर रही है। नदी हमारी माता है। तीसरा, दोस्त। मगन मेरा दोस्त है। मेरा दोस्त छठी कक्षा में पढ़ता है। मेरा दोस्त बचपन से मेरे साथ है। मैं और मेरा दोस्त साथ खेलते हैं। चौथा शब्द है पसंद। मुझे गुलाब पसंद है। मैं आम खाना पसंद कर, करूँगा। मुझे आप बहुत पसंद है। मैं अपने पसंदीदा खेल खेलता हूँ। पांचवा शब्द हमें दिया गया है कहानी। मैंने कहानी पढ़ना शुरू किया। कहानी में दो बेटे मर गए। हमने कहानी लेखन करना शुरू किया। हमारी कहानी आप भी पढ़ना। बच्चों, आप इस तरह से अपने ढंग से चार चार वाक्य बनाने की कोशिश करोगे। प्रश्न पाँच, कहावतों के अर्थ दिए गए हैं, कक्षा में उदाहरण देकर चर्चा कीजिए। अब हमें कहावत दी गई है, उसके बारे में हमें चर्चा करनी है। तो पहली कहावत देखेंगे, अकल बड़ी या भैंस, जिसका अर्थ होता है शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अकल बड़ी होती है। जैसे कि अकल बड़ी या भैंस, तो भैंस बड़ी है या अकल बड़ी, ऐसा हमें पूछा गया है। तो हमारे तरीके से अकल बड़ी होती है। क्यों? तो कि जैसे भैंस, हाथी, घोड़े, शेर, सभी प्राणी को इंसान अपने काबू में कर सकता है।
वो किस वजह से कर सकता है? क्योंकि उसकी अकल वहाँ पे काम आती है। उस अपनी अकल शक्ति के कारण ही वह उसको अपने काबू में कर सकता है। अकल होती छोटी है, लेकिन काम बड़े बड़े कर सकती है। इसीलिए यहाँ पे अकल बड़ी या भैंस में से हम अपनी अकल को बड़ी बताते हैं। दूसरा, आसमान से गिरा खजूर में अटका। इसका अर्थ होता है एक के बाद एक विपत्ति में फंसना। तो बच्चों, एक बार पिताजी बीमार हुए तो उसे भैया अपने साथ अस्पताल ले गए। अब वहां से लौट रहे थे कि घर पहुंचे ता उस तब उसकी बहन गिर गई थी और उसे चोट लगी। तो ऐसा होता है कि एक आपत्ति से अभी हम निकल ही रहे थे कि दूसरी तैयार रहती है। जैसे उसके पिताजी को वो अस्पताल से छोड़कर आया कि तब ही उसकी बहन गिर गई, तो आसमान से गिरे और खजूर में अटके। एक आपत्ति से निकले तब दूसरी आपत्ति तैयार रह गई। तीसरा, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। अर्थ होता है अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना। अब गांव से हम शहर में अच्छी नौकरी प्राप्त करने के लिए आए थे, लेकिन हमें नौकरी तो नहीं मिली, लेकिन हम अपना धंधा शुरू कर बैठे। तो अब इसका अर्थ क्या होता है? हम आए थे जो करने वह हम नहीं कर पाए, लेकिन कुछ दूसरा काम हमने शुरू कर लिया। तो उसका अर्थ यही हुआ कि आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। चौथा, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जिसका अर्थ होता है जो डींग मारते हैं वे काम नहीं करते हैं। हम देखते हैं हमारे समाज में बड़े बड़े नेता अपने चुनाव के लिए लोगों से कहते हैं कि हम आपके शहर में पानी की सुविधाएं, बिजली की सुविधाएं, गटर लाइन का रिपेयरिंग सभी काम कर देंगे। लोग उस पर भरोसा करके उसे अपना मत दे देते हैं। फिर बाद में जब वो चुने जाते हैं फिर वो कोई भी काम नहीं करते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं है, जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन काम उस तरह करते नहीं है। पांचवा, जैसी करनी वैसी भरनी। जो जैसा करता है उसे उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है। अब हम जैसा कार्य करेंगे हमें उसी तरह से फल मिलेगा। अगर हम चोरी करेंगे तो वो चोरी का माल हमें ज़्यादा दिनों तक नहीं पचेगा, वो कहीं ना कहीं हमारे हाथ से छूट ही जाता है। तो हम जैसा करेंगे हमें वैसा ही फल मिलेगा। आभार।
જો તમને આ વિડીયો ગમ્યો હોય તો તેને લાઈક કરો અને તમારા બીજા મિત્રો સુધી પહોંચાડો. આપ હજુ વધુ શીખવા માંગતા હોય તો આપણી ચેનલ classmate ને subscribe કરી બેલ આઇકોન દબાવવાનું ભૂલશો નહીં અને સ્ક્રીન પર રહેલા વિડીયોમાંથી કોઈ પણ વિડીયો ક્લિક કરી જોઈ શકો છો અને વધુ શીખી શકો છો.